Friend, welcome to PLC. ये DBMS का सेकंड ट्यूटोरियल वीडियो है। जो भी BPSC TRE के कैंडिडेट हैं उनके लिए काफ़ी यूज़फुल है ये। जो भी Computer Sceince के कैंडिडेट हैं उनके लिए काफ़ी यूज़फुल है। तो आप पूरे वीडियो को देखिएगा, कंसेप्ट को काफ़ी अच्छे से समझाया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं। आपको टॉपिक दिख रहा होगा व्यू ऑफ डाटा। DBMS में व्यू पढ़ना होता है। डीबी कितने प्रकार के व्यू होते हैं उसके बारे में पढ़ना होता है। तो व्यू कुछ नहीं होता है, डाटा एब्स्ट्रैक्शन का ही कंसेप्ट होता है। जो भी हम लोग डाटाबेस में डाटा वगैरह रखते हैं तो जो भी डाटाबेस में बहुत सारी कॉम्प्लेक्सिटी होता है, तो उन सारे कॉम्प्लेक्सिटी को एक तरह से छुपा देना और यूज़र को एक बहुत इजी सा इंटरफेस दे देना जिससे वो अपना डाटा को एक्सेस कर पाए, यही सब कहलाता है डाटा एब्स्ट्रैक्शन। और डिफरेंट डिफरेंट लेवल का व्यू होता है इसके अंदर, तो उन सब चीज़ों को हम लोग इसमें कवर करेंगे। तो कुछ लिखा है, थोड़ा सा उसको पढ़ देते हैं। The major purpose of a database system is to provide user with an abstract view of data. देखिए, डाटाबेस सिस्टम की बात हो रही है, मतलब डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम की बात हो रही है। डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम क्या है? एक सॉफ्टवेयर है। तो सॉफ्टवेयर का मेजर पर्पस ही यही होता है कि यूजर को एक एब्स्ट्रैक्ट व्यू प्रोवाइड किया जाए, मतलब एक ऐसा उसको यूजर इंटरफेस प्रोवाइड किया जाए जिसमें एब्स्ट्रैक्शन हो। एब्स्ट्रैक्शन होने का मतलब उसमें बहुत ज़्यादा डिटेल ना हो, बहुत बस उतना ही हो जितना एक यूजर समझ पाए, जितना एक यूजर के लिए आसानी हो एक्सेस करने के लिए, और उसके अंदर जितना कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्सिटी है उसको छुपा दिया जाए। ठीक है, बस इससे इतना ही मतलब निकल के आता है। That is the system hides certain details of how data are stored and manipulated. अब डाटा कैसे अंदर स्टोर हो रहा है, कैसे मैनिपुलेशन कर रहे हैं, तो किस तरह का अंदर का कोड कैसे काम कर रहा है, तो उतना उससे यूजर को कोई मतलब नहीं होता है। ठीक है, तो इन सारे चीज़ों को छुपा देना ही एक तरह का, व्यू कहलाता है। ठीक है, अब आइए आगे बढ़ते हैं। व्यू का कुछ लेवल है, तीन लेवल का व्यू होता है। एक है इंटरनल लेवल, ठीक है, इसे हम फिजिकल लेवल भी बोलते हैं। देखिए, इंटरनल लेवल एकदम लो लेवल की बात हो रहा है। यहाँ पे लिखा है it is lowest level of abstraction, ये सबसे लोएस्ट लेवल का है। ये डिस्क्राइब करता है how the data is physically stored and organised on storage medium. Internal level ये डिस्क्राइब करता है कि कैसे आपका डाटा स्टोर हो रहा है, फिजिकली स्टोर हो रहा है, मतलब कोई जैसे हार्ड डिस्क पे स्टोरेज मीडियम का मतलब वही हार्ड डिस्क हो गया या, अम, मैग्नेटिक टेप हो गया, कोई भी माध्यम हो, मतलब किसी भी तरह का स्टोरेज डिवाइस हो, उस पर कैसे स्टोर हो रहा है। थोड़ा सा हार्डवेयर रिलेटेड आ गया ना, थोड़ा सा हार्डवेयर रिलेटेड आ गया तो ये फिजिकल व्यू कहलाएगा, ठीक है, या इंटरनल व्यू कहलाएगा। तो ये हार्डवेयर लेवल पर काम कर रहा है। हार्डवेयर लेवल पर जितना इससे जुड़ी हुई डिटेल्स है उसको एक तरह से चर्चा किया जाता है इंटरनल लेवल पे। अब आते हैं कॉन्सेप्चुअल लेवल। कॉन्सेप्चुअल लेवल, इसको लॉजिकल लेवल भी बोलते हैं, लॉजिकल लेवल। इसका मतलब ये है कि यहाँ पे लिखा हुआ है this level presents a logical view of the entire database. पूरे डाटाबेस का एक लॉजिकल व्यू प्रेजेंट करता है। हम लोग जैसे कि टेबल बनाने के लिए लिखते हैं क्रिएट टेबल कमांड, अपडेट करने के लिए, इंसर्ट करने के लिए, ये सब जो कमांड वगैरह हम लोग लिखते हैं, ये सब कॉन्सेप्चुअल, यही सब हो गया कॉन्सेप्चुअल चीज़ें। तो ये सब इसमें आता है। यहाँ ये लाइन से क्लियर हो जाएगा, it describes what data is stored in database. Physical level ये बता रहा था कि कैसे, कैसे आपका डाटा स्टोरेज मीडियम पे स्टोर हो रहा है। ये बता रहा है कौन सा डाटा, मतलब कौन कौन सा डाटा स्टोर होगा डाटाबेस में और उसके बीच में किस तरह का रिलेशन रहेगा, ये चीज़ बताता है कॉन्सेप्चुअल लेवल, ठीक है। अब एक्सटर्नल लेवल पे आते हैं तो एक्सटर्नल लेवल को हाईएस्ट लेवल आप बोल सकते हैं, ये एब्स्ट्रैक्शन का हाईएस्ट लेवल होता है। इसका एक और नाम है व्यू लेवल, इसका एक और नाम है व्यू लेवल। एक्सटर्नल लेवल बोलिए या व्यू लेवल बोलिए। ये यूज़र को ये परमिशन देता है कि आप डाटा को एक्सेस करो, आप डाटा को एक्सेस करो, आप यूज़र की जिस तरह की ज़रूरत ज़रूरतें होती है उस अनुसार से वो अपना डाटा एक्सेस करता है। So that the same data can be seen by different user in different way at same time. एक ही समय पर अलग-अलग यूज़र को सेम डाटा अलग-अलग तरीके से दिखेगा। तो ये एक्सटर्नल लेवल का ही कमाल है। आप खुद सोचिए, एक एग्जांपल से सोचिए, ठीक है। आप अमेज़ोन पे शॉपिंग करने जा रहे हैं या आप फ्लिपकार्ट पे शॉपिंग करने जा रहे हैं, आप पांच दोस्त फ्रेंड एक साथ बैठ के उन ऐप्स को खोलिए, पांचों के स्क्रीन पे, अब जो भी मान लीजिए कि पांच ही फ्रेंड है, तो पांच फ्रेंड के जो मोबाइल के स्क्रीन पे जो प्रोडक्ट दिखेगा ना वो अलग-अलग होगा।
क्यों? क्योंकि वहाँ पे कस्टमाइज हो गया, उसके रिक्वायरमेंट के अनुसार तो उसके दिख, उसको दिखा, आपके रिक्वायरमेंट के अनुसार आपको दिखा। तो ये एक्सटर्नल व्यू का कमाल है, ठीक है। यहाँ पे एक्सटर्नल, हालांकि यूजर एक्सटर्नल व्यू से ही जुड़ता है, ठीक है। एक्सटर्नल व्यू का कमाल है कि यूजर के अनुसार उसको डाटा शो हो। इसका एक इस तरह से डायग्राम बना के आप समझ सकते हैं। ये हो गया व्यू लेवल। व्यू लेवल पे बहुत सारा व्यू हो सकता है, मतलब अलग-अलग यूजर उसको ओपन कर रहा है, सेम डाटाबेस को ओपन कर रहा है, लेकिन उसको हर यूजर को अपने अनुसार से उसको दिखेगा। लॉजिकल लेवल, पहले कोई भी जुड़ेगा तो वो व्यू लेवल से जुड़ेगा, फिर लॉजिकल लेवल पे जाएगा प्रोसेसिंग, फिर फिजिकल लेवल पे प्रोसेसिंग जाएगा, फिर इसी तरह से उल्टा होगा। तो ये बस समझने के लिए है, लेकिन आपको जो तीनों लेवल है ना, इसको आपको एकदम कंसेप्ट क्लियर करके चलना होगा, इस पे क्वेश्चन बन सकता है। अब हम आते हैं डाटा मॉडल पे। डाटा मॉडल्स, देखिए डाटा मॉडल्स बोलिए या DBMS के कितने प्रकार होते हैं वो बोलिए, तो जो भी हम लोग अभी व्यू पढ़े हैं ना, जो भी हम लोग व्यू अभी जो देखे हैं तीन प्रकार का व्यू, वो, वो हर तरह का डाटाबेस अलग-अलग तरह से उन तीनों को हैंडल करता है, तो उसी आधार पे वो अलग-अलग का डाटाबेस कहलाता है, ठीक है। समझ में आ जाएगा, जस्ट हम इसको डील करते हैं पहले, ठीक है। डाटा मॉडल क्या है? A data model provides a way to describe the design of database at the internal, conceptual and external level. Data model आपको एक वे प्रोवाइड करता है कि मतलब एक तरह से एक डिज़ाइन बताता है कि वो डाटाबेस इंटरनल लेवल या कंसेप्चुअल लेवल या एक्सटर्नल लेवल पर किस तरह के डिज़ाइन को फॉलो करता है। डाटा मॉडल बस ये बताता है कि कोई database internal level, conceptual level और एक्सटर्नल लेवल पर किस तरह के डिज़ाइन को फॉलो करता है। वो अगर, अगर ए कोई डाटाबेस है वो अलग डिज़ाइन को फॉलो करता है तो उस, वो एक अलग कैटेगरी हो गया। बी एक डाटाबेस है जो अलग डिज़ाइन को फॉलो करता है, ये इंटरनल, कंसेप्चुअल और इंटरनल, एक्सटर्नल लेवल, ये जो तीनों लेवल है, इन तीनों लेवल का वो अलग तौर तरीका अपनाता है तो वो अलग डाटाबेस कहलाएगा। कोई सी है जो अलग तौर तरीका अपनाता है तो वो एक अलग डाटाबेस कहलाएगा, ठीक है। चलिए अब डाटा, डाटा मॉडल में मुख्यतः तीन कंपोनेंट होते हैं, मेनली तीन कंपोनेंट होते हैं। इन तीन कंपोनेंट पे थोड़ा सा चर्चा कर लेते हैं। स्ट्रक्चर पार्ट इसका क्या होता है, बस इसमें कुछ रूल्स वगैरह लिखे होते हैं कि आपका डाटाबेस किस तरह का तैयार होगा। इसमें स्ट्रक्चर पार्ट में डाटाबेस का पूरा स्ट्रक्चर के लिए रूल्स लिखा हुआ होता है, उसी रूल को फॉलो करके उस डाटाबेस को बनाया जाता है।
मैनिपुलेटिव पार्ट में होता है क्या कि उस डाटाबेस पे किस किस तरह का ऑपरेशन आप परफॉर्म कर सकते हैं, इस चीज़ के बारे में इसमें लिखा रहता है। आप इंसर्शन, डिलीशन, अपडेशन और भी कुछ काम कर सकते हैं तो करिए, तो उस तरह से इसमें मैनिपुलेशन में लिखा रहता है। इंटीग्रिटी रूल, इंटीग्रिटी रूल में ये लिखा रहता है, इंटीग्रिटी रूल एक तरह का बहुत तगड़ा रूल होता है। इससे होता क्या है कि आपका जो भी डाटा होगा वो एक्यूरेट होगा। ये सुनिश्चित करता है कि आपका डाटा हमेशा एक्यूरेट रहे, तो इंटीग्रिटी रूल ये सुनिश्चित करता है, ठीक है। करें कि different data models, different data models that are used for DBMS. अलग-अलग, अलग-अलग डाटा मॉडल DBMS के लिए है, तो अलग-अलग डाटा मॉडल के कारण ही अलग-अलग डाटाबेस, अलग-अलग टाइप का डाटाबेस आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो सबसे पहला है हायरार्किकल डाटा मॉडल, दूसरा है नेटवर्क डाटा मॉडल, तीसरा है रिलेशनल डाटा मॉडल, और सबसे ज़्यादा यही इस्तेमाल होता है, ठीक है। एक और है, यहाँ पे हमने नहीं लिखा है लेकिन मैं लिख देता हूँ। चौथा object oriented, object oriented data model, data model. तो ये ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड डाटा मॉडल किसी किसी बुक में मिलेगा, किसी किसी बुक में नहीं मिलेगा। ये आज के डेट में ज़्यादा इस्तेमाल हो रहा है क्योंकि बहुत आ, हम लोग क्या है ना, देखिए अभी तक रिलेशनल से भी हम लोग का काम चल जा रहा है, अभी तक रिलेशनल से भी हम लोग का काम चल जा रहा है, लेकिन जैसे कि आप बीपीएससी का ही जैसे फॉर्म डलवाता है वो, तो आपसे जो जो डाटा माँगता है ना, जितने तरह का डाटा माँगता है, अधिकतर टेक्सचुअल डाटा होता है, ठीक है। फोटो वगैरह मांग ले या एक फोटो या कुछ डॉक्यूमेंट अपलोड कर दो तो ठीक है, उसको भी टेबल में वो मेंटेन कर सकता है। तो रिलेशनल से काम हो जाता है, अधिकतर रिलेशनल को ही फॉलो किया जाता है। लेकिन जितना जैसे सोशल मीडिया हो गया, जैसे कि ये अमेज़न, फ्लिपकार्ट, दुनिया भर का जितना ऐप है हेवी हेवी, इन लोगों के पास बहुत वैरायटी ऑफ डाटा जा रहा है, तो वहाँ पे रिलेशनल डाटा मॉडल भी फेल कर जा रहा है। तो अब नया पर चल रहा है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड डाटा मॉडल। ये थोड़ा सा हाई लेवल का चीज़ है, तो ये हम लोग को नहीं पढ़ना है, हम लोग को बस वो, वो जो भी तीन टाइप है इतना ही पढ़ लेना है, ठीक है। तो चलिए हायरार्किकल से हम लोग देखते हैं। हालाँकि शुरू शुरू में हायरार्किकल आया, ठीक है। हायरार्किकल में होता क्या है, नाम ही हायरार्किकल, ट्री लाइक स्ट्रक्चर में इसमें डाटा को रखा जाता है। आप डाटाबेस, ये आप डीएस पढ़े होंगे डाटा स्ट्रक्चर, तो उसमें ट्री डाटा स्ट्रक्चर पढ़े होंगे, ग्राफ डाटा स्ट्रक्चर पढ़े होंगे। तो जो ट्री डाटा स्ट्रक्चर आप पढ़े होंगे तो ठीक ट्री डाटा स्ट्रक्चर को ही फॉलो करके इस मॉडल में डाटा को ऑर्गेनाइज किया जाता है।
पेरेंट चाइल्ड रिलेशनशिप के अनुसार यहाँ पे डाटा एक दूसरे से लिंक होता है। Parent child relationship one to many के आधार पर लिंक होता है, वन टू मेनी, एकदम पॉइंट टू पॉइंट हम दे रहे हैं, हम उतना ही चीज़ लिखे हैं काफ़ी शॉर्ट में, प्रिसाइज वे में, ताकि आपको ज़्यादा ना लिखना पड़े ना ज़्यादा पढ़ना पड़े। और आप पूरे बुक को भी अध्ययन, मतलब एक दस पेज अध्ययन कीजिएगा तो इतना ही डाटा निकल के आएगा, हम निचोड़ दे रहे हैं आपको, ठीक है। तो हम जो चीज़ लिख रहे हैं इतना तो ज़रूर आपको लिखना है, इसमें आप छाटिएगा मत, ठीक है। <clears throat> चलिए, तो हायरार्किकल में क्या है कि ट्री लाइक डाटा स्ट्रक्चर को ये फॉलो करता है। इसमें जो भी डाटा होता है, जो भी रिकॉर्ड्स होते हैं, वो पेरेंट चाइल्ड रिलेशनशिप के तहत या one to many, one to many भी आपको याद करना है, वन टू मेनी रिलेशनशिप के तहत लिंक होते हैं। ये हायरार्किकल डाटा मॉडल। लेकिन हायरार्किकल डाटा मॉडल शुरू शुरू में यूज किया गया, लेकिन ये भी हैवी डाटा को हैंडल नहीं कर पाया तो फेल कर गया होगा। तो फिर आया नेटवर्क डाटा मॉडल। तो नेटवर्क डाटा मॉडल में क्या होता है, थोड़ा सा एक लेवल ये आगे होता है, ये ग्राफ डाटा स्ट्रक्चर को फॉलो करता है, ग्राफ डाटा स्ट्रक्चर को ये फॉलो करता है। और ग्राफ डाटा स्ट्रक्चर आप पढ़े होंगे डाटा स्ट्रक्चर में, देखते होंगे कि बहुत सारा नोड होता है, आपस में ही सब लिंक रहता है एक दूसरे से, ठीक है, तो उसे हम लोग बोलते हैं ग्राफ। यहाँ पे मेनी टू मेनी रिलेशनशिप के आधार पे लिंकिंग किया जाता है। यहाँ पे जो भी रिकॉर्ड्स होता है वो मेनी टू मेनी आधार पे लिंक किया जाता है। मेनी टू मेनी का मतलब ये हो गया, जैसे कि, अ, यहाँ पे ट्री लाइक स्ट्रक्चर पहले हम बताते हैं। सपोज कि ये ट्री लाइक स्ट्रक्चर है, थोड़ा सा छोटा ही दिख रहा होगा, जूम कर देते हैं, ठीक है। तो ये जो ट्री लाइक स्ट्रक्चर है, ट्री लाइक स्ट्रक्चर में आप बोल सकते हैं कि ये वाला नोड इस नोड से कनेक्टेड नहीं है, ठीक है, या ये वाला नोड इस नोड से कनेक्टेड नहीं है, ठीक है, हाँ कनेक्टेड नहीं है। ट्री लाइक में इसका भी कुछ डिमेरिट है। तो अगर इसको इससे कनेक्ट कर दें, इसको इससे कनेक्ट कर दें, इसको इससे कनेक्ट कर दें, तो यही ग्राफ कहलाता है। यही क्या कहलाएगा, ग्राफ। ग्राफ में होता है क्या है कि एक दूसरे से मेनी टू मेनी कनेक्शन हो जाता है, ठीक है। चलिए अब आते हैं relational data model. Relational data model में क्या होता है, डाटा को टेबल के फॉर्म में ऑर्गेनाइज किया जाता है। जो भी आप डाटा दे रहे हैं उसको टेबुलर फॉर्म में रखा जाएगा और बहुत सारे टेबल देखने को मिलेंगे एक डाटाबेस में, और वो स-, उन सारे के बीच में रिलेशनशिप रहता है, ठीक है, टेबल्स के बीच में रिलेशनशिप रहता है। तो सबसे एक तरह से देखा जाए ज़्यादातर मोस्ट ऑफ टाइम यही यूज किया जाता है रिलेशनल डाटा मॉडल, ठीक है। और बाकी एक ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड डाटा मॉडल जो कि एकदम लेटेस्ट टाइप का है। चलिए, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई नेक्स्ट टॉपिक लेकर। देखने के लिए थैंक यू, बाय बाय।